हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सब राज़ी खुशी होंगे और अच्छी अच्छी डिशेस बना के खा रहे होंगे और सबको खिला रहे होंगे। तो जी आज मैं अपनी किचन में क्या बना रही हूँ आपको नज़र आ रहा होगा। पुदीना है और इसमें प्याज है, हरी मिर्च है और इसमें मैंगो, जो हरा वाला मैंगो आता है ऐसे, उसको काट के और छिलका उतार के उसके कुछ टुकड़े मैंने यहाँ पे डाले हैं, क्योंकि ये खट्टा होता है तो अमचूर की बजाय जब ये फ्रेश वाला ऐसे मैंगो मिलता है तो उसको भी चटनी में डाला जाता है। साथ में मैंने थोड़ा सा लेमन जूस भी लिया है, जो ऐसे बॉटल में आ जाता है बना बनाया, तो वो भी मैंने डाल लिया है थोड़ा सा। और नमक और मिर्च अपने हिसाब से जितना तीखा आप खाना पसंद करती हैं वो डाल के अब इसको ब्लेंडर को चलाएंगे और इसकी चटनी बनाएंगे। मार मार के इसको हम इसकी चटनी बना देंगे। तो जी साथ बने रहिए, अभी बताते हैं आपको कि चटनी हमारी कैसे बनी। तो जी चटनी हमारी बन रही है, ब्लेंडर चल रहा है और खूब तेज़ी से चल रहा है, लेकिन ब्लेंडर जब चलाते हैं तो पहले जो सॉफ्ट वाले उसमें फूड होते हैं ना, पहले वो क्रश हो जाते हैं और जो हार्ड वाले हैं वो थोड़ी थोड़ी देर बाद जैसे नीचे आते हैं उसके बाद वो फिर पीसने शुरू होते हैं। सो सो फार अभी जो मिंट लीव्स हैं वो सब हो रही हैं अभी क्रश, और उसके बाद आप देखें अब खूब तेज़ी से बाकी का भी सारा कुछ जो भी हमने प्याज डाले, हरी मिर्च डाली और हमने उसमें आम डाला, वो सब के सब अब क्रश हो चुके हैं ऑलमोस्ट, और एकदम से स्मूथ सा लिक्विड ही ये बन गया है, जैसे चटनी का टेक्सचर होता है वो सब बन गया है। तो थोड़ी देर और इसको ब्लेंड करते हैं और उसके बाद हम इसको निकाल देते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये हमारी हरी चटनी बनके तैयार है और बहुत ही मज़े की लग रही है। कलर देखिए इसका कितना मज़े का कलर बना है और ये काफ़ी तीखी होती है। और इसको अब हम थोड़ी सी लेके और ये हम डालते हैं हमारे ये रायते के ऊपर, तो थोड़ा सा उसमें भी स्वाद आ जाएगा। और हरी मिर्च भी है इसमें, I think एक पीस हरी मिर्च का ज़्यादा वो नहीं क्रश हुआ है, बट डजेंट मैटर, हरी मिर्च तो वैसे भी खाते ही हैं। तो जी ये रही हमारी Punjabi Style पुदीने की chutney.
आई होप आपको पसंद आएगी और आप भी अपने घर में ऐसे बनाते होंगे, लेकिन मैंने जितने अपने फ्रेंड्स के चैनल पे देखा है ना, आप थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाते हो। आ, हम लोग ऐसे बनाते हैं, पंजाबी लोग, उसमें हम ढेर सारा प्याज और हरी मिर्च, अमचूर या लेमन जूस और या फिर ये जो कच्चे आम होते हैं इनको हम डालते हैं और उससे ये chutney बहुत ही स्वाद बनती है। तो नेक्स्ट टाइम ये वाला तरीका भी आप बना के देखें, अगर आपको पसंद आए तो ये भी खाना काफ़ी अच्छा है। बहुत शुक्रिया दोस्तों साथ बने रहने के लिए। फिर मिलेंगे किसी और डिश के साथ। Bye for now.